नमस्कार दोस्तों, ये जो आप मेरे कोलियस के प्लांट देख रहे हैं, आप देखकर ही मालूम चलता होगा कि कितने हेल्दी है। उसी के साथ साथ इसका जो कलर है वो भी कितना ब्राइट है। इसका मेन रीज़न तो यही है कि मैंने फरवरी महीने जैसे ही स्टार्ट हुआ, मैंने इसे ऐसी जगह शिफ्ट कर दिए जहाँ पे दोस्तों कम से कम एक या दो घंटे की धूप आती हो, क्योंकि ये हमारे प्लांट ये जितने दिखने में अच्छे हैं उतने ही दोस्तों नाजुक भी है। और मेन बात तो ये दो सीज़न यानी रेनी सीज़न और दोस्तों विंटर में ये अच्छी तरह से सर्वाइव कर जाते हैं। इसे डायरेक्ट में धूप में रखेंगे तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है, पर जैसे ही फरवरी महीना एंडिंग होता है या स्टार्टिंग होता है, इस प्लांट को हमें ऐसी जगह शिफ्ट करना पड़ता है जहाँ पे लाइट तो आती हो पर डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो, क्योंकि ये प्लांट इंडोर प्लांट है। इसके लिए जैसे ही गर्मी का सीज़न चालू हो जाता है हमें इस प्लांट की बहुत ही केयर करनी पड़ती है। सबसे पहले तो हमें इसे छाँव के लिए कोई व्यवस्था करनी पड़ती है। अगर आपके गार्डन में ऐसी कोई जगह नहीं है कि जहाँ पे दोस्तों छाँव आती हो, तो हमें ग्रीन नेट जो हमें मार्केट में मिलती है उसका आप यूज कर सकते हैं। पर छाँव में रखना बहुत ही दोस्तों ज़रूरी हो जाता है इस प्लांट के लिए, नहीं तो धीरे धीरे करके ये हमारा प्लांट पूरी तरह से कमज़ोर हो जाता है। उसके जो पत्ते हैं वो पीले होकर गिरने लगते हैं और सिर्फ जो ब्रांचेस है वो ब्रांचेस ही बच जाती है। और एक मेन रीज़न यही भी है कि इसमें जब सीड्स रेडी होने लगते हैं, आप देख सकते हैं इसमें अभी फ्लावरिंग आ चुकी है और ये फ्लावर से ही बाद में इसके सीड्स रेडी होंगे। और जैसे ही सीड्स रेडी होंगे तो ये जो हमारा प्लांट है उसका जो भी न्यूट्रिशन है जो पत्तों को और नए ब्रांचेस के लिए देना चाहिए, ये पूरी तरह से अपने सीड्स रेडी करने में दे देता है। इसके लिए हमारा प्लांट धीरे धीरे करके उसके जो पत्ते हैं वो छोटे साइज़ में हो जाते हैं और उसी के साथ साथ नए ब्रांचेस तो निकलते नहीं है और जो पुराने वाले जो ब्रांचेस है इसमें जो पत्ते लगे हुए हैं वो धीरे धीरे करके नीचे गिरने लगते हैं। और कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि इसकी जो ब्रांचेस है वो सीड्स यही बच जाते हैं और जो इसकी खूबसूरत जो पत्तों में है वो पूरी तरह से ड्रॉप हो जाते हैं और धीरे धीरे करके ये हमारा प्लांट ख़त्म हो जाता है। इसके लिए इसके जो भी सीड्स है वो हमें कटर से काट देने होते हैं। और दूसरी जो बात आती है वो है गुड़ाई की। हम fertilizer देते हैं या फिर नहीं देते हैं, फिर भी जो भी हमारे प्लांट है, फिर वो कोलियस का प्लांट ऐसा नहीं है दोस्तों, कोई भी अदर प्लांट हो जो गमले में लगा हुआ है, हर पंद्रह दिन में हमें गुड़ाई करना बहुत ही आवश्यक होता है। इसका मेन रीज़न तो यही है कि जैसे हम गुड़ाई करते हैं इसकी जो मिट्टी है वो लूज होती है और इसके कारण जो हमारे एयर का सर्कुलेशन है वो अच्छी तरह से बना रहता है और इसमें ऑक्सीजन की मात्रा हमारे जड़ों तक पहुंचती है और जो हमारे मित्र जीवन रहते हैं उसकी संख्या काफ़ी बढ़ जाती है। इसके लिए इसकी गुड़ाई करना बहुत ही आवश्यक होता है। गुड़ाई करते वक्त एक बात को आपको हमेशा ध्यान रखना होगा, जब आप गुड़ाई करते हैं और कोई भी प्लांट हो अगर उसकी जड़ें ऊपर तक आ निकली हुई है तो हमें समझ जाना चाहिए कि अंदर जगह नहीं मिल रही है जड़ों को फैलने के लिए। अभी दोस्तों उस टाइम पे आप तो जो अपना प्लांट है उसे बड़े गमले में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपके पास गमला नहीं है तो फिर यही प्लांट हमें बाहर निकाल कर इसकी दोस्तों अच्छी तरह से रूट प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ये आप देख सकते हैं इसके जो रूट्स है जब मैंने गुड़ाई की थी तो पूरी तरह से बाहर निकले हुए हैं। अगर बात आती है fertilizer की तो आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना होगा कि जो भी आपके प्लांट है, फिर वो इंडोर हो या आउटडोर, सभी प्लांट के लिए हमें लिक्विड बेस में fertilizer बनाकर देना होगा। अभी जो कोलियस के प्लांट आप देख रहे हैं, इसके लिए मैं आपको लिक्विड fertilizer बनाकर दिखाने वाला हूँ कि जिसका आप हर तीन महीने बाद यूज कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले तो हमें एक लीटर पानी ले लेना है और ये आप देख सकते हैं एक मुठ भर मैंने vermi compost ले लिया है। अगर आपके पास vermi compost नहीं है तो आप दोस्तों सड़े हुए गोबर का खाद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसमें हम लोग एक चम्मच एप्सम सॉल्ट का यूज करेंगे और इस घोल को कम से कम हम 24 घंटे के लिए ऐसे ही रख देंगे। और 24 घंटे के बाद जो हमारा लिक्विड fertilizer रेडी होगा उसमें हम और पानी को ऐड करेंगे और जो भी हमारे प्लांट है सभी प्लांट में डेढ़ सौ से दो सौ एम एल हम लोग डालेंगे। और ये जो fertilizer हम बना रहे हैं ये सिर्फ दोस्तों कोलियस के प्लांट के लिए नहीं है, हमारे अदर भी जो भी प्लांट है वो सभी प्लांट के लिए हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। और ये बहुत ही असरदार है क्योंकि लिक्विड fertilizer जो भी हम बनाते हैं उसका असर बहुत ही फास्ट हमें दिखाई देता है। और गर्मी के सीज़न में एक बात को आपको ध्यान रखना है कि जो भी fertilizer हम देते हैं उसे लिक्विड बेस में बनाकर ही हमें देना है। देखिए दोस्तों, ये हमारा घोल पूरी तरह से अभी रेडी हो चुका है। इसे अभी कम से कम 24 घंटे के लिए हम ऐसी जगह रखेंगे जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो, ताकि 24 घंटे में जो भी हम लोगों ने इसमें fertilizer यूज किया है वो अच्छी तरह से उसका जो भी न्यूट्रिशन है वो पानी में उतर जाए और हमारा लिक्विड fertilizer बन जाए। और इसके बाद जो मेन बात आती है कि कोलियस के प्लांट को हम कटिंग से किस तरह से grow कर सकते हैं। आपके पास कौन से भी कलर का कोलियस का प्लांट रहने दो, तो आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि ज़्यादा करके ये जो हमारे प्लांट है वो गर्मी में अच्छी तरह से सर्वाइवल नहीं कर पाते हैं और 80% ये प्लांट पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं। इसके लिए जितना हो सके आपके पास जो भी प्लांट है वो कौन से भी कलर का रहने दे, एक प्लांट के कम से कम आपको 3 से 4 नए प्लांट रेडी करके रखना होगा। बाई चांस अगर हमारे जो कोलियस का प्लांट है वो तेज़ धूप के कारण या गर्मी के कारण अगर बच नहीं पाया तो उसकी जगह पे जो हम लोगों ने कटिंग से grow कराया था जो प्लांट है उसे लगा सकते हैं, ताकि हमारे जो कोलियस का प्लांट है और जो कलर हमारे गार्डन में है वो हमारे गार्डन में ऐसे ही बना रहेगा। तो देखिए दोस्तों, इसे दो तरह से लगा सकते हैं। और कोलियस का प्लांट इतने फास्ट grow होता है कि आप इसे ऐसे ही ज़मीन पर डाल देंगे और थोड़ा पानी देते रहेंगे तो भी इसमें जड़ें निकल आती है और एक हफ्ते के अंदर इसकी जड़ें निकल आती है। आज मैं आपको कोलियस का प्लांट दो टाइप से grow करके दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले तो हम लोग एक प्लास्टिक का ग्लास ले लेंगे और इसमें मिट्टी भर लेंगे, यानी मिट्टी में हम लोग grow करेंगे। और दूसरे टाइप से आप देख सकते हैं कोल्ड ड्रिंक का जो बॉटल है उसे मैंने बीच में से काट दिया है और इसमें पानी भरकर हम पानी में grow करेंगे, यानी बिना मिट्टी के हमें इसे grow कर सकते हैं। और ये प्लांट बहुत ही आसानी से grow हो जाता है। अगर आपके आस पड़ोस में ऐसा कोई कलर है जो आपके पास नहीं है तो आप इसे लाकर अपने घर पर आसानी से grow कर सकते हैं और अपने गार्डन की शोभा बढ़ा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो जो हम मिट्टी में लगाने वाले हैं उस कटिंग को अच्छी तरह से उसके जो नीचे वाले पत्ते हैं वो हमें कटर से काट देना है। पत्ते निकलने का मेन रीज़न तो यही है दोस्तों कि जो पत्ते हैं अगर मिट्टी को टच रहेंगे तो इसमें फंगस लग सकता है और जो हमारा प्लांट grow होने वाला है वो अच्छी तरह से grow नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहले जिस मिट्टी में आप लगाना चाहते हैं उसमें दोस्तों पाँच दस दस मिनट पहले ही आपको पानी डाल कर रखना है ताकि जो हमारी मिट्टी है वो लूज हो सके। और इसमें एक लकड़ी लेकर अच्छे से होल बना लेना है और आप देख सकते हैं इस तरह से लगाकर इसे दबा देना है। देखिए इस तरह से, और ये प्लांट हमारा रेडी हो चुका है। आपके पास जितने भी कटिंग है वो आप लगा सकते हैं। और मेन बात तो इसकी एक भी कटिंग फेल नहीं जाती है। अगर आप दस कटिंग लगाते हैं तो दसों दस कटिंग बहुत ही आसानी से grow हो जाते हैं। सिर्फ आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि जो कटिंग हम लगाते हैं उसे ऐसी जगह रखना है जहाँ पे लाइट तो आती हो पर डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो। अभी मैं आपको दूसरे टाइप से इसे grow करके दिखाता हूँ, यानी पानी में हम लोग किस तरह से इसे grow कर सकते हैं। क्योंकि सोइल में तो सभी प्लांट grow होते हैं, वो पानी में कुछ ऐसे प्लांट हैं वही प्लांट पानी में grow हो पाते हैं। इसमें दोस्तों एक कोलियस का प्लांट भी आता है। तो सबसे पहले हमें कम से कम एक नोड चाहिए कि जो पानी में डूबा रहे। नोड मतलब जहाँ से उसके पत्ते निकले हुए हैं या पत्ते हम लोगों ने काट दिए थे, उसी जगह पे दोस्तों रूट्स आते हैं, अदर जगह से रूट्स नहीं आते हैं। कुछ भाई बहन ऐसे भी कहते हैं कि हम लोगों ने कटिंग लगाया था वो अच्छी तरह से grow नहीं हो पाया और वो मुरझा गया। इसका मेन रीज़न है कि जो नोड्स वाला हिस्सा है ना ही वो मिट्टी में जाता है ना ही पानी में जाता है, इसके लिए वो अच्छी तरह से grow नहीं हो पाता है। अभी देखिए दोस्तों जो fertilizer हम लोगों ने रेडी किया था उसे अभी चौबीस घंटे यानी एक दिन पूरा हो चुका है। तो सबसे पहले हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इस लिक्विड fertilizer को हमारे पास जो भी प्लांट है, फिर वो इंडोर हो या आउटडोर, सभी प्लांट में हम यूज कर सकते हैं। और जो हम लोगों ने एक लीटर का घोल बनाया था उसमें हम लोग वापस एक लीटर पानी ऐड करेंगे, यानी दो लीटर का ये हमारा fertilizer बन चुका है। अब सभी जो भी प्लांट हमारे पास है वो सभी प्लांट में हम लोग दोस्तों डेढ़ सौ से दो सौ एम एल दे सकते हैं। और जो कोलियस का प्लांट है उसे ज़्यादा fertilizer की आवश्यकता नहीं होती है, यानी तीन महीने में आप एक बार इसका यूज करेंगे तो भी काफ़ी हो जाता है। बाकी जो अदर प्लांट्स हैं उसे दोस्तों उसके हिसाब से हमें पंद्रह दिन में या एक महीने में fertilizer देना ही पड़ता है। पर ये कोलियस का प्लांट ऐसा है कि इसे ज़्यादा fertilizer की आवश्यकता नहीं होती है। ऐसे देखा जाए तो कोलियस का प्लांट ये परमानेंट प्लांट है। सिर्फ तीन महीने हमें इसे ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, यानी अप्रैल, मई और जून महीने में। अगर इस तीन महीने में हम लोगों ने इसे बचा लिया तो ये अच्छी तरह से पूरा साल ये हमारे गार्डन में बना रहेगा। गर्मी के मौसम में अगर आपको अपने प्लांट को बचाना है तो आप देख सकते हैं इस तरह से जो स्प्रे बोतल रहती है उसमें पानी भरकर आप सुबह सुबह स्प्रे कर सकते हैं, नहीं तो फिर दोपहर में भी आप स्प्रे कर सकते हैं। सिर्फ रात को हमें स्प्रे नहीं करना है, क्योंकि रात में ऐसे ही हमारे प्लांट पे नमी रहती है। ऐसे ही छोटी छोटी बातों का अगर हम ध्यान रखते हैं तो हमारा कोलियस का प्लांट हमेशा हमारे गार्डन में बना रहेगा।
तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अभी आपसे विदा लेने का समय आ चुका है। अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक्स और कमेंट्स करना ना भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।